नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके ही अपने चैनल एजुकेशन फॉर यू में। और अभी तक आप लोगों ने इस रेड कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ में इस घंटे के बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि रात नौ बजे और शाम सात बजे जो लाइव क्लासेस होती है आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट, इसका नोटिफिकेशन मिल सके आपको सबसे पहले और बिल्कुल फ्री।
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके ही अपने चैनल एजुकेशन फॉर यू में। जैसा कि आप लोगों को पता है, सुबह छः बजे ये वीडियो आपको रोजाना देखने को मिलता है दोस्तों। तो रोज़ सुबह छः बजे देखा करो। आप देने जा रहे हो सीटेट या किसी भी टेट का एग्जामिनेशन, तो डेफिनेटली क्वेश्चन आपके लिए है और इनसे क्वेश्चन आप बनते हुए जरूर देखेंगे। दोस्तों वीडियो पूरा देखना और वीडियो अगर पसंद आता है तो लाइक जरूर करना। इस वीडियो में टारगेट मैंने रखा हूँ लगभग दो हज़ार लाइकिंग का, देखते हैं कितनी लाइकिंग आती है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर आज हम पढ़ेंगे समाजीकरण प्रक्रिया के बारे में। दोस्तों आज का हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि समाजीकरण के संदर्भ में किस संस्था का महत्वपूर्ण भूमिका होती है। या मैं आप लोगों से पूछूं दोस्तों कि समाजीकरण की प्राथमिक भूमिका कौन सी होती है, पहला समाजीकरण बच्चे का कहाँ से होता है। दोस्तों आपको कहना था परिवार से। पहली जो समाजीकरण की पाठशाला होती है वो परिवार होती है और इसमें समाज और समुदाय का भी उतना रोल होता है। आगे चलेंगे दोस्तों, ये कथन कई बार एग्जामिनेशन में पूछा गया है तो आप ध्यान से सुनेंगे इसे। समाजीकरण सीखना है जो सीखने वाले को सामाजिक कार्य करने योग्य बनाता है। भाई ये कथन किसके द्वारा कहा गया था? तो ये कथन ना जॉनसन के द्वारा कहा गया था कि समाजीकरण भी एक सीखना है और जो सीखने वाले को सामाजिक कार्य करने के योग्य बनाता है। अगला क्वेश्चन, भाई समाजीकरण की क्या विशेषता नहीं है? भाई समाजीकरण की विशेषता ये नहीं है दोस्तों कि व्यक्ति में समाजीकरण में समुदाय की कोई भूमिका निभाई होती है। अगला क्वेश्चन, यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया गया है मनोसामाजिक सिद्धांत। आपने सुना होगा, बहुत फेमस भी है, कई बार पूछा भी गया है। मनोसामाजिक सिद्धांत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया है? तो दोस्तों ये एरिक एरिक्सन के द्वारा किया गया है। अगला क्वेश्चन, समाजीकरण की प्रक्रिया क्या है? भाई आप मूल्य, विश्वास और अपेक्षाओं, है ना, समाज के मूल्यों को, विश्वासों को, अपेक्षाओं को अर्जित कर लेते हैं तो इसे समाजीकरण का नाम दिया गया है। अगला क्वेश्चन, यहाँ पर दोस्तों मनोसामाजिक सिद्धांत जो एरिक एरिक्सन का है वो किस बात पर बल देता है? ये क्वेश्चन बनता है। ये सारे पॉइंट्स हमने आपके लिए निकाले हुए हैं ताकि आपको ना कम समय में ज़्यादा मिल सके। भाई जवाब होगा यहाँ पर उद्यम के मुकाबले हीनता स्तर के। अगला क्वेश्चन आता है समाजीकरण। भाई समाजीकरण क्या है दोस्तों? समाज के मापदंडों के अनुकूल कार्य करना समाजीकरण कहलाता है। आगे हम चलें दोस्तों तो यहाँ पे कहा जा रहा है विद्यार्थियों के साथ संप्रेषण का अर्थ क्या होता है? भाई उन्हें अपने विचारों से अवगत करना, अवगत कराना, ये क्या होता है? संप्रेषण का अर्थ होता है विद्यार्थियों के साथ। दोस्तों आगे हम चलें, भाई सामाजिक अधिगम आरंभ होता है तो भाई लोगों के संपर्क में आने पे, समाज के परिवार के संपर्क आने पर जो अधिगम है ये प्रारंभ होता है। आगे चलेंगे दोस्तों, वह कौन सी संस्था सामाजिक परंपराओं के हस्तांतरण में सबसे अधिक योगदान करती है? तो देखिए, समाजीकरण में सबसे ज़्यादा योगदान करने वाली संस्था क्या होती है? परिवार होती है। परिवार एक साधन है। दोस्तों, आपको पहले भी कई बार मैंने ये बताया हुआ है, कई बार ये क्वेश्चन बना हुआ है कि परिवार एक औपचारिक शिक्षा का साधन है, सॉरी अनौपचारिक शिक्षा का साधन है, और आपके स्कूल विद्यालय जो हैं उनके दी उनके द्वारा दी जाने वाली शिक्षा जो है वो एक औपचारिक शिक्षा है। आगे चलेंगे भाई, क्या कहा जा रहा है? समाजीकरण परंपराओं के हस्तांतरण में सबसे अधिक योगदान देने वाली संस्था कौन सी है? तो दोस्तों वो संस्था है आपकी परिवार। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, तो विद्यालय और समाजीकरण के बारे में सत्य कथन क्या है? विद्यालय और समाजीकरण के बारे में दोस्तों सही कथन जो आपको मिलेगा, विद्यालय समाजीकरण का एक महत्वपूर्ण कारक है। कहने का मतलब ये है कि विद्यालय में भी समाजीकरण होता है। आगे चलेंगे हम, तो बालक का समाजीकरण किससे संबंधित नहीं है? तो दोस्तों वह प्रक्रिया जो तुरंत हो जाए ये एक समाजीकरण से संबंधित प्रक्रिया नहीं है। आगे हम चलेंगे, यहाँ कहा जा रहा है दोस्तों किसी बच्चे के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक क्या नहीं है? तो वो वह मित्र मंडली नहीं है। आगे हम चलेंगे दोस्तों, सामाजिक परिवर्तन को सर्वाधिक कार्यकारी कारक है जो शिक्षा में बच्चों के सामाजिक विकास में महत्व देता है, तो दोस्तों वो होता है खेल। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो ये सारे क्वेश्चन जो है ना ये कहीं ना कहीं बन सकते हैं, ध्यान रखना है इस बात का। इसलिए क्या है, ये सारे क्वेश्चन मैंने आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के रूप में निकाले हुए हैं। समाजीकरण वह प्रक्रिया है जिसे बच्चे व वयस्क सीखते हैं। भाई परिवार से सीखते हैं, आप विद्यालय से सीखते हैं, अपने बड़ों से सीखते हैं, अपने समाज से सीखते हैं। वह प्रक्रिया क्या होती है? समाजीकरण कहलाती है। सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण कब होता है? ये क्वेश्चन मैक्सिमम पूछा गया है। भाई किशोर अवस्था के दौरान, किशोर अवस्था के दौरान क्या होता है? सबसे ज्यादा गहन, सबसे ज्यादा जटिल समाजीकरण होता है। आगे चलेंगे, शिक्षा के संदर्भ में समाजीकरण का अर्थ क्या होता है? भाई आप समाज के रीति रिवाजों को, परंपराओं को मानने लग जाएं, उनका पालन करने लग जाएं। अगर दूसरी लैंग्वेज में मैं कहूं दोस्तों तो समाज, सामाजिक वातावरण के आप अनुकूलित हो जाएं, आप उसमें समायोजन कर लें, तो यही क्या होगा? समाजीकरण कहलाएगा। समाजीकरण की प्रक्रिया में शामिल नहीं है। भाई अनुवांशिक संरचना जो होती है ना, ये समाजीकरण की प्रक्रिया में शामिल नहीं होती है, इसे भी आप नोट डाउन करें। आगे चलेंगे दोस्तों, क्या कहा जा रहा है? जनसंचार माध्यम। भाई जनसंचार माध्यम समाजीकरण का एक महत्वपूर्ण माध्यम बनते जा रहा है, ये प्रभ-, ये प्रभावित करता है। दोस्तों ये आपके मूल्यों को, आपके विश्वासों को, आपकी अभिवृत्तियों को प्रभावित करता है। ये नोट डाउन करना, ये क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं। आगे हम चलेंगे, कुछ क्वेश्चन आपको मैं यहाँ पियाजे, कोहलबर्ग और वाइगोत्स्की से संबंधित कुछ क्वेश्चन यहाँ पे पढ़ाने जा रहा हूँ, उन सारे क्वेश्चन को आप जरूर देखें। दोस्तों अगर आगे हम चलें तो यहाँ कहा जा रहा है पियाजे के अनुसार बौद्धिक विकास का निर्धारक तत्व क्या नहीं है। सबसे ज्यादा बार पूछे जाने वाला प्रश्न है ये दोस्तों। दोस्तों पियाजे जी के अनुसार अगर हम देखें तो सामाजिक संरचना जो होती है ये बौद्धिक विकास का निर्धारक तत्व नहीं होता है। आगे हम चलें दोस्तों यहाँ पर, तो यहाँ कहा जा रहा है पियाजे के अनुसार कौन सी अवस्था में बच्चा अमूर्त संकल्पनाओं के विषय में तार्किक चिंतन करना आरंभ कर देता है। दोस्तों यहाँ पर उस एज का, उस स्टेज का नाम होगा औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। आप तो जानते हैं जीन पियाजे जी ने संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्था को बताया हुआ था और विकासात्मक पक्ष में पियाजे जी का बहुत बड़ा योगदान है, सबसे बड़ा योगदान है कहना चाहिए शिक्षा मनोविज्ञान में, ये चीजें याद रखना। दोस्तों अगला क्वेश्चन आ चुका है भाई, पियाजे जी के अनुसार विकास की पहली अवस्था जो जन्म से दो वर्ष तक की अवस्था होती है, जिसके दौरान बच्चा खालिस्तान तरीके से बेहतर सीखता है, भाई उसका नाम ही है इंद्रियगामक अवस्था, अर्थात इंद्रियों का प्रयोग करके बच्चा यहाँ पर सीखता है। आपने देखा होगा जब जन्म से दो वर्ष तक बच्चा होता है वो अपनी आँख, कान, नाक आदि का प्रयोग करके क्या करता है, सीखता है। अगला प्रश्न चलेंगे भाई, नैतिक दुविधा या नैतिक तर्कण को किस मनोवैज्ञानिक ने प्रतिपादित किया है? बात होगी दोस्तों यहाँ पे लॉरेंस कोहलबर्ग। भाई लॉरेंस कोहलबर्ग ने नैतिक तर्कण का सिद्धांत दिया हुआ है, नैतिकता का सिद्धांत दिया हुआ है, ये चीज आप भूलेंगे नहीं आज के बाद। आगे चलेंगे दोस्तों, यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की खाली स्थान में खाली स्थान में बच्चों की आंख, कान, नाक से सोचते हैं। वही अवस्था होती है जन्म से दो वर्ष तक की अवस्था, जिसे हम इंद्रियगामक अवस्था के नाम से जानते हैं, संवेदी प्रेरक अवस्था के नाम से जानते हैं। तो ये काफी महत्वपूर्ण प्रश्न आप लोगों के लिए थे। चलिए और कुछ क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। भाई कोहलबर्ग के अनुसार सही और गलत के प्रश्नों के बारे में निर्णय लेने में शामिल चिंतन प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? भाई कोहलबर्ग मानते हैं कि जब बच्चा सही या गलत में नैतिकता के आधार पर निर्णय लेने लग जाए तो उसे हम नैतिक तर्कण के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न ले लेंगे। भाई अगला प्रश्न क्या कहा जा रहा है दोस्तों, इस क्वेश्चन को लीव करेंगे, अगला प्रश्न लेंगे।
कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है। भाई यहाँ पर जब तक एक शिक्षक बच्चों को नैतिक चर्चाओं में शामिल नहीं करेगा तब तक वो नैतिकता का विकास नहीं कर सकता है। कहने का मतलब ये है उसे नैतिक चर्चाओं में शामिल करना होगा। आगे चलेंगे दोस्तों, पियाजे के अनुसार मूर्त संक्रियात्मक का स्तर किस अवधि में घटित होता है? दोस्तों ये होता है सात से ग्यारह वर्ष की अवधि में ये घटित होती है घटनाएं। आगे चलेंगे तो क्या कह रहा है क्वेश्चन, पियाजे की औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था बालक की किस आयु या अवधि तक मानी जाती है? भाई ये अवधि थोड़ा सा ना कई बार अपवाद लेकर आएगी, तो ये ग्यारह से पंद्रह आप अभी इसे मानेंगे। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन जो है यहाँ पर बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है, फोकस करेंगे आप सभी लोग। कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार किस अवस्था में लोगों की आशा और इच्छाएं पूरी करने के संदर्भ में सही और गलत का निर्णय कर लेता है या करने लग जाता है? तो दोस्तों ये अवस्था थी अवस्था नंबर तीन। कौन सी अवस्था थी? तीसरी अवस्था थी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की मूर्त संक्रियात्मक अवस्था किस योग्यता द्वारा लक्षित नहीं होती है? तो दोस्तों ये मानसिक द्वंद्व के द्वारा जो है ये लक्षित नहीं होती है। अब दोस्तों यहाँ से हम लोग करेंगे अगले वीडियो में डिस्कस। अगर आप देखना चाहते हैं, देखिए पूरा टॉपिक आप देखना चाहते हैं, सारे पॉइंट्स आप लोगों के लिए बनाए गए हैं, जितने भी क्वेश्चन आते हैं पियाजे, कोहलबर्ग, वाइगोत्स्की से, भाई वन लाइनर प्रश्न, कम समय में ज़्यादा काम यहाँ करने की हमारी पूरी कोशिश रही है आप लोगों के लिए। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। साथ साथ में मैं कहूँगा कि भाई अगर वीडियो पसंद आता है ना तो दबा के लाइक किया करो, क्योंकि लाइक ही हमारा मोटिवेशन है। शाम सात बजे, रात नौ बजे की LIVE CLASS में मिलते हैं दोस्तों। सुबह ग्यारह बजे की क्लास भी आप मिस मत किया करो। Thank you so much for watching this video.